भाई सिमन की है ये नहीं पता नहीं अपन प्रेग्नेंट करवाई पीछे से खरीद के लेके आए हुए हैं।
ठीक है ठीक है।
हाँ और खुद भी अगले ने सिमन की भाई सरकारी हॉस्पिटल में सिमन रखवाया था।
तो जी।
माँ इसकी उसी के पास है माँ को देखकर ही कटड़ी को खरीदा। बहुत बढ़िया थन निकालेगी फ़र्स्ट टाइमर के हिसाब से।
हम्म हम्म।
और एक एक जो इसकी माँ वाले गुण है ना एक एक नशे पूंछ का थोड़ा है सफ़ेद एक दो इंची प्योर क्वालिटी में कटड़ी है।
जी बहुत बढ़िया। ठीक है। हम्म। बहुत बढ़िया। Haryana देसी नस्ल का जो गोदन है वो आप देखें। अभी अभी हाल फ़िलहाल में दुलेड़ा गाँव में यश भाई के यहाँ पे जो गाय गई थी जिसने अच्छा खासा जो दूध है रिकॉर्ड कराया था, उसी की जो बेटी है आरती, आप यहाँ पे देख सकते हैं मामन सर के फार्म पे है और काफ़ी शानदार जो बछड़ी है वो इन्होंने तैयार करी। तो ब्रीडिंग पे, स्पेशली ब्रीडिंग पे जो कामकाज है, फोकस है, वो इनका पूरा रहता है। बछड़ी आप यहाँ पे देखें, हाइट लेंथ कदकाठी की ज़बरदस्त, काफ़ी सुंदरता से भरपूर जो बछड़ी है वो प्रेग्नेंट गाभिन है वो ये हो चुकी है। और जितना भी पशुधन है सारा घर का पाला हुआ होम ब्रीड करीब करीब उसके ऊपर जो फोकस है वो इनका रहता है। तो अच्छी खासी गायें भी आपको मिलेंगी, अच्छे खासे सीमन्स भी मिलेंगे और अच्छी खासी मैं कहूंगा झोटियां भी मिलेंगी। तो इनके सुपुत्र हैं मोहित भाई हैं यहाँ पे और बैंक में जॉब भी करते हैं। तो आज भाई का नंबर पड़ गया, भाई से ही दो दो बातें कर लेते हैं। तो नमस्कार मोहित भाई, कैसे हो जी?
राम राम भाई संदीप। बढ़िया भाई आप बताओ।
बहुत अच्छा हूं मैं। आज एक ही झोटी अपने फार्म से आप दिखा रहे हो,
हाँ आज ये प्रेग्नेंट कटिया आई हुई है।
ठीक है। तो क्या कुछ डिटेल्स हैं एक बार बता दीजिए।
लगभग ये सोलह तारीख से दसवें महीने में लग रही है भाई साहब।
16 तारीख से 10वें महीने में, आज 19 तारीख है, 20, 20 तारीख है।
हाँ दो दा हाँ बीस बीस।
20 जुलाई को जो वीडियो है कवर कर रहा हूं। 16 तारीख से 10वें महीने में एंट्री कर चुकी है।
हम्म, दो दांत है भाई।
दांतों में कैसे है दिखा देगी, एक बार दिखा दे तो अच्छी बात है।
एक बस बस।
दो दांत बता रहे हैं जी, 10वें महीने में रनिंग चल रही है। सबसे पहले ब्यूटी आप देखें, हाइट देखें, कद काठी है वो आप देखें।
एक
काफी काफी बेहतरीन ब्यूटी वाली जो झोटी है वो यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है। तो दांत जरूर दिखाने का जो प्रयास है वो करेंगे।
आराम थी भाई बकवास करेगी।
किससे ज्ञापिन करा रखा है मोहित भाई इसको?
भाई सिमन की है ये नहीं पता नहीं अपन प्रेग्नेंट करवाई पीछे से खरीद के लेके आए हुए हैं।
ठीक है
तो आजकल हम देखते हैं हमारे पशु की उम्र ज़्यादा हो गई है, लेकिन वो समय पर नया नहीं हो रहा, बार बार फिर रहा है। तो आप ऐसे पशु को सुबह शाम न्यूट्री डाइट ज़रूर खिलाएं, आपका पशु समय पर नया दूध भी होगा और बार बार नहीं फिरेगा।
आप इसे ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं फ्लिपकार्ट और अमेज़न से न्यूट्री डाइट।
और यह हर एक मेडिकल स्टोर पर भी उपलब्ध है।
और खुद भी अगले ने सिमन की भाई सरकारी हॉस्पिटल में सिमन रखवाया था।
जी,
माँ इसकी उसी के पास है माँ को देखकर ही कटड़ी को खरीदा हमने।
ठीक है। तो माँ का मिल्क रिकॉर्ड वगैरह
लगभग अठारह उन्नीस किलो नॉर्मल खुट्टे पे
अठारह उन्नीस किलो नॉर्मल खुट्टे पे उसने दूध दिया है।
नॉर्मल जमींदार आदमी है,
ठीक है। और इसकी फादर साइड
फादर का भी नहीं पता, लेकिन सरकारी हॉस्पिटल में सीमन रखवा।
सरकारी हॉस्पिटल में उन्होंने सीमन रखवाया था।
हाँ लो, लो बढ़िया तरह से देखो,
एक बार घुमा के चला करके दिखाएं। तो देखिए जी, दो दांत कटड़ी है, काफी सुंदरता से भरपूर मैं कहूंगा, शानदार जो कटड़ी है वो, और दसवें महीने में लग चुकी है सोलह तारीख से, मतलब चार दिन है लगभग लगभग ऊपर जा चुके। शक्ल सूरत देखें, हाइट लेंथ आप देखें, ब्यूटी है वो आप देखिए, काफी काफी बेहतरीन ब्यूटी वाली जो झोटी है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। और भाइयों का काफी अच्छा जो काम है वो ब्रीडिंग पे काम करते हैं लगभग लगभग।
ब्रीड देख के ही खरीदी है भाई संदीप, माँ देख के ही अक भाई अच्छी।
ठीक है। हम्म, क्या कुछ दूध की उम्मीद कर रहे हो अगर ठीक ठाक ये बच्चा दे दिया तो इसने?
पंद्रह किलो फर्स्ट टाइमर ने निकालना चाहिए भाई,
पंद्रह किलो दूध फर्स्ट लैक्टेशन में इसने देना चाहिए।
देना चाहिए।
ठीक है, तो सेल करोगे इसको?
हाँ हाँ, सेल के लिए अवेलेबल है।
सेल के लिए अवेलेबल। सबसे पहले जो हाव भाव स्वभाव है नजदीक से मैं दिखा देना चाहूंगा, ये देखें, बिल्कुल ठंडे स्वभाव की, छोटे से छोटा जो सींग है वो इसमें देखने को मिलेगा। कद काठी आप देख लीजिए, हाइट लेंथ है वो आप देख लीजिए। और बात करूं अगर मैं पीठ की चौड़ाई की, पीठ की क्वालिटी की, वो आप देखिए। नीचे से जो थन है, डेवलप्ड जो थनों के कूप हैं वो आप देखिए, काफी बेहतरीन जो थन पासे हैं वो इसमें आपको देखने को मिलेंगे। तो शानदार जो झोटी है, दो दांत, एक बार फिर से लेकर के जाएं।
आए बढ़िया, एक नंबर की भाई, देख रहे हो।
खाने दाने में कैसी है? एक नंबर की। ये देखिए जी, नसों का जाल है स्किन पे, बिल्कुल साफ साफ जो नसें हैं वो चमक रही हैं। शानदार जो कटड़ी जो हीफर है वो इनके फार्म से आपको दिखा रहा हूं। और पूरा पूरा जो फोकस है लगभग लगभग ब्रीडिंग पे रहता है। तो ब्रीडिंग वाली जो भैंसे हैं, अच्छा खासे रिकॉर्ड जो वाली भैंसे हैं वो इनके फार्म पे आपको हमेशा देखने को मिलेंगी। और कांटे के तोल में जो पशुधन है, चाहे सेल का हो या फिर नॉर्मल हो, उसको लेना और देना दोनों पसंद करते हैं।
हाँ जी, इस, इसकी माँ प्रेग्नेंट होने वाली थी तो अपने डॉलर का सीमन रख, रखा है उसके, तो तब देखी थी हमने झोटी, तब पूछे था भाई सेल करोगे, तो उन्होंने थोड़ी ही आम वैसी करी, तो मैं बताओ भाई, तब हमने देख ली थी, मगर झोटी अच्छी है इसलिए ये फिर हमने खरीद ली।
ये आप देखिए। ठीक है, हाँ जी, हाँ जी, ठीक है, चलो बहुत बढ़िया।
हाँ
तो बात करें इसके मोल भाव की, क्या कुछ कीमत रखने वाले हो मोहित भाई?
मोल भाव भाई इसका सवा लाख रुपया है, पच्चीस हजार रुपये देंगे भाई।
एक लाख पच्चीस हजार रुपए में आप इसको दोगे, तो कोई गुंजाइश थोड़ी बहुत?
मौके पे यार मान सम्मान जो भी होगा वो मौके पे कर दें, कोई वो कौन है।
अच्छा ठीक है, ठीक है। तो एक लाख पच्चीस हजार रुपए जो कीमत है भाई ने वो रखी है।
अच्छी
दो दांत फर्स्ट टाइमर जो झोटी है वो आप सब पशुपालक भाइयों के सामने लेकर के आए हैं।
प्योर क्वालिटी में मुर्रा के में
सुंदरता और शराफत दोनों से भरपूर मैं कहूंगा, जबरदस्त जो मुर्रा की क्वालिटी वाली जो झोटी है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। खड़ा होने का तौर तरीका, रोब जो रुतबा है वो आप देखें तो मुंह की कैसी है, कच्ची है,
नमू गई तो भाई फिलहाल थोड़ा ऊपरा मान रही है, हाथ लगा नहीं।
नई जगह है इसीलिए। कब आई है अपने फार्म पे वैसे ये?
हाँ कल ही आई है।
कल ही लेकर के आए हो, ठीक है।
हाँ।
तो ये देखो जी, जबरदस्त झोटी है, दो दांत और एक लाख पच्चीस हजार रुपए जो कीमत है वो इनकी इसकी रखी गई है।
उनकी
और काफी मैं कहूंगा चौदह पंद्रह किलो दूध की खरी खरी जो एक्सपेक्टेशंस अगर परमात्मा ने ठीक ठाक रखा, साफ सुथरी अगर इसने काविंग कर दी तो इतना दूध मैं कहूंगा कहीं नहीं गया। तो जी ठीक है मोहित भाई, हम्म हम्म
थनों का गैप है, स्पेसिंग देख सकते हो आप, जो डेवलप हुए है ना, बहुत बढ़िया थन निकालेगी फर्स्ट टाइमर के हिसाब से। और एक एक जो इसकी माँ वाले गुण है ना, एक एक नशे, पूंछ का थोड़ा है सफेद एक दो इंची, प्योर क्वालिटी में कटड़ी है
जी बहुत बढ़िया, ठीक है, हम्म बहुत बढ़िया। तो मोहित भाई और भी कुछ बता रहे थे अपने पास सेल के लिए क्या क्या है, और भी कुछ नया लेकर के आए हो अब की बार? क्योंकि आसपास में हमारे पशुपालक भाइयों की डिमांड रहती है और पंजाब के अलावा मैं कहूंगा नजदीक आसपास नहीं मिलती थी ये चीज, है ना?
वो। हाँ, सीमन वगैरह देने जाते हैं ना, तो कई भाई मंगा रहे थे कि भाई वो फुहारे लेकर आई हो जो मतलब मक्खी मच्छर हो जाए ज्यादा जब तेल वगैरह डाल के मारे हैं या और कुछ भी करे हैं, तो वो लेकर आए थे भाई।
हाँ ठीक है, हाँ ठीक है, ठीक है,
बेरी अपनी शॉप है उसके ऊपर अवेलेबल है।
अच्छा
एक वो मिल्किंग करवाते हैं तो बच्चों को दूध नहीं मिल पाता, तो वो बोतल वगैरह है, फीड है भाई, सारी चीजें अवेलेबल है जो पशु पशु रिलेटेड है।
बोतल, ठीक है, हाँ एक बार दिखा दीजिए कैसी कैसी चीजें, डॉक्टर साहब लेके आओ।
लिया भाई।
तो अभी ना मक्खी मच्छरों का जो मौसम है उसमें आप देखें जो फव्वारे की अति उत्तम व्यवस्था है, मैं कहूंगा पशुओं के लिए काफी बेहतरीन होने वाली है। और फव्वारे भी भाई के यहाँ से दिखाएंगे। मामन सर के जो सुपुत्र हैं डॉक्टर रोहित, बेरी में भाई की शॉप है, काफी अच्छी खासी डिस्ट्रिक्ट लगता है Jhajjar, और बेरी में जो स्टॉक है वो इस फव्वारे का स्टॉक रखते हैं। साथ में आपको जो छोटे नन्हे शिशु नन्हे जो काफ हैं उनकी जो बोतलें हैं दूध पिलाने के लिए वो भी आपको मिलेंगी। तो फव्वारा आप देखिए अति उत्तम क्वालिटी का काफी शानदार जो फव्वारा है वो आप सब पशुपालक भाइयों के सामने। और फोगिंग सिस्टम के साथ मैं कहूंगा तेल और जो, अ, डीजल है अक्सर हमारे पशुपालक मिला करके मारते हैं, तो उसमें वेस्टेज नहीं जाएगा, कहीं ना कहीं फोगिंग सिस्टम के थ्रू जो एक लिमिटेड क्वांटिटी है वो बाहर निकलेगी। मोहित भाई क्या कुछ जानकारी है इसके बारे में?
अच्छा फुहारा लगा भाई, देख तो हम तो काफी समय से यूज कर रहे हैं, तो इसको देख के भाई आप पूछते थे लोग कहाँ से ले, थोड़ा है ना ये आगे मतलब यूज किया हुआ है, बढ़िया चीज है।
ठीक है, ठीक है जी जी, ये यूज किया हुआ है आपके पास, ठीक है, हाँ
हाथ से लगाते हैं ना, ज्यादा भी लगता है, कहीं कम कहीं ज्यादा।
हाँ ठीक है, हाँ
इससे फोगिंग सिस्टम है, फिर इससे सारी तरह जैसे मक्खी मच्छर की दवाई होगी, तेल हो गया, चाहे किसी चीज में यूज करो, बढ़िया चल रहा है।
जी जी ठीक, ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़िया।
हाँ,
तो मोहित भाई आ, क्या कुछ कॉस्ट है इसकी फव्वारे की?
इसका ढाई सौ रुपये है भाई साहब।
ढाई सौ रुपये इसका आप आ, दे दोगे, ठीक है।
हाँ दे दे दे।
और बोतल जो दूध वाली जो बोतल है वो बता रहे हो आप,
हाँ, ये बोतलें पड़ी हैं, इसका यह कितने रुपए की है रोहित?
दिखा दीजिए। हम्म
है या भी इतने रुपए की ढाई सौ।
ये भी ढाई सौ रुपए की जो बोतल है वो आप देखें, और काफी अच्छी जो बोतल है, मैं कहूँगा काफी शानदार जो बोतल है।
और बस वो से रिलेटेड सारा सामान है उपलब्ध रहता है वही
ठीक है, तो ये बोतल कितने की है? ढाई सौ की है ये।
ढाई सौ की है।
ठीक है, तो एक दो दांत जो झोटी है वो, और उसके साथ जो पशुपालक भाइयों के लिए फवारे, जो बोतलें हैं, दूध वाली बोतल, और भी काफी सारी चीजें भाई की शॉप पे मिल जाएंगी।
हाँ फीड हो गया, जैसे भाई गाभण पशुओं के लिए पूछते हैं कौन सा कट्टा फीड का, इस तरह के जैसे भाई दो महीने ब्याने के रह रहे हैं उनके लिए अलग से एक आता है जो मतलब जेर गिराने में या फिर पशु को अन्य किसी तरह की दिक्कत नहीं आने देता, ऐसा फीड वगैरह सब कुछ उपलब्ध रहता है अपने पास से।
हाँ हाँ हाँ, ठीक है, ठीक है, ठीक है,
तो वो बेरी में ही कोई भी भाई संपर्क करके पूछ सकता है।
बहुत बढ़िया। तो उस फीड की क्या कॉस्ट है?
फीड की कॉस्ट लगभग वो तो कच्चे माल पे रॉ मटेरियल पे निर्भर करता, फिर भी दो हजार के आसपास मानो, सौ दो सौ रुपये ऊपर नीचे चलता रहता है उसमें।
अच्छा, ठीक है। तो एक झोटी एक लाख पच्चीस हजार रुपए कीमत है वो, और जो छोटी छोटी चीजें हैं वो इनके फार्म से मिलेंगी।
और अच्छी नस्ल के सीमन, चाहे देसी गोवंश का लगा लो, साहिवाल आ गई, राठी आ गई, गिरा आ गई, अपनी देसी Haryana नस्लें और मुर्रा के, सारी बढ़िया चीजें जो अच्छे सीमन है वो उपलब्ध है भाई अपने पास।
हाँ, अच्छा, ठीक है, ठीक है जी, हाँ हाँ,
और आसपास में जो एआई वर्कर डॉक्टर वगैरह उनको गैस की समस्या, गैस वगैरह सब चीजें उपलब्ध करवा रखी, नाइट्रोजन भी उपलब्ध करवा रखी है, सारी चीजें हैं।
ठीक है, नाइट्रोजन गैस वगैरह सब कुछ। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक। तो भाई के नंबर क्या है मोहित के, एक बार बता दो, रोहित के।
मेरा रोहित का नंबर है नब्बे तिरपन उनसठ साठ बीस और मेरा नंबर है नौ सौ तीस छह सौ तीन बाईस अड़सठ।
ठीक है, बाईस अड़सठ।
इन दोनों नंबर पे आप संपर्क कर सकते हो। और किसी भी तरह की जानकारी कोई भी भाई कम रेट पे जैसे कैल्शियम वगैरह लेते हैं, हर एक चीज मतलब उपलब्ध है, जो भी वाइटम एच एल सारी।
बहुत बढ़िया जी, ठीक है, हाँ हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया जी। तो पशुओं के हित में काफी सारी चीजें आपको मिलेंगी। मैं कहूंगा एक बार भाई की शॉप पे जरूर विजिट करें। और दो दांत 1stTimer छोटी के साथ जो वीडियो है इसको यहीं पे विराम देना चाहेंगे। एक लाख पच्चीस हजार रुपए में सेल के लिए अवेलेबल है। उम्मीद करूंगा वीडियो आपको जरूर पसंद आएगी। जल्द ही मिलेंगे फिर किसी नए पशुपालक के घर या किसी बड़े Dairy_Farm पर। तब तक के लिए आप सबको मेरा नमस्कार, धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।